हेलो फ्रेंड्स मेरे यूट्यूब चैनल इंटूफ योड नॉलेज में आप से भी का श्वागत है फ्रेंड्स आज में इस देंट साबू दाना की जरी की देट भी लेकर आए हूं इस दाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही तेटी लगता है इसे आप कोई भी ब्रत में खाएए चाहे वो नौरात्री हो या एकादती या तो शीवरात्री शाबू दाना खिजरी के लिए हमने जो इंगनेज लिया है ओ है शाबू दाना ग्रेट किया हुआ आलो, सेंधा, नमत, जीरा, किश्मिष, निम्बू, कड़ी पत्ता, अदरक, धनिया पत्ता, हरी मिर्च, देशी घी और कुछ भूना हुआ मुंख़ली का दाना तो सबसे पहले हमने गैस पे कडाही ले लिया है उसमें हम देशी घी डालेंगे घी यहाँ पे पडियाप्त मात्रा में डालने चाहिए जिससे सावुदाना अच्छे से भून सके सबसे पहले हम इसमें एक चम्बन जीरा डालेंगे जीरा को हलका सा हम सटकने देंगे उसके बाद हम इसमें पत्ले-पत्ले कटी हुई अदरक डालेंगे तो यह एक इस अदरक है जिसे हमने पत्ला-पत्ला काट लिया है दो से तीन हरी मिर्च को हमने बीच से काट लिया है उसे भी डाल देंगे अब हम इसे कुछ सेकेंड के लिए भून लेंगे साथ में हम कड़ी पत्ता डालेंगे ध्यान दहे कड़ी पत्ता आप लाश्ट में डालिएगा नहीं तो घी के शीते आने लगते हैं आप देख सकते हैं हलका सापना मिच अद्रक भून चुका है अब यहाँ पे हम ग्रेट किया हुआ आलू डालेंगे तो यहाँ पे एक बड़ा आलू को हमने पील करके ग्रेटर से ग्रेट कर लिया था यहाँ पे कोई कोई उबला हुआ आलू डालता है लेकिन हमने यहाँ पे ग्रेट किया हुआ आलू डाला है इसका स्वाद और बढ़ जाता है आलो को हमने अच्छे से फून मिक्स किया है अब हम ढखके इसे कुछ मिनट के लिए पका लेंगे आप देख सकते हैं अपनी आलो पक चुकी है क्योंकि ये ग्रेडर आलो है तो पकने में टाइम नहीं लगता है अब यहाँ पे हम फूला हुआ शाबूदाना डालेंगे तो शाबूदाना फूलाने के विधिया आपको बता दे रहे हैं दो से तीन घंटे पहले साबूदाना को अच्छे से धोके और हलका सा पानी में इसे ढखके रख दीजिए दो तीन घंटे बाद अपनी साबूदाना अच्छे से फूल जाती है वही साबूदाना हमने यहाँ पे डाला है यहां पे हम भूना हुआ मोंपली भी डाल लेंगे और साथ में हमने जो किस्मिश लिया था उसे भी डाल लेंगे हम लीज़े मिक्स कर लेंगे साथ में हम कबढ़ करके इसे कुछ मीनट के लिए पकाएंगे जिससे आलू के साथ साबुदाना अपना अच्छे से पक जाए ध्यान रहे हैं हम बीच-बीच में चलाते हुए पकाएं है तो आप देख सकते हैं अपनी शाबुदाना आलू के साथ अच्छे से पक चुकी है ये सारे प्रोसेस हमें मेरियम फ्लेम पे करना है सच्छे लाश्ट में हम नमक डालेंगे तो आपको पता है उकवास में सेंधा नमक यूज होता है और हम फ्रेश धनिया पता डाले है साथ में हम कुछ यहां निम्बु का रश डालेंगे इससे अपनी खिचरी में बहुत ही ज़्यादा स्वादाने लगता है जहां पे धनिया पता हो निम्बु का रश हो उसमें तो स्वादाना ही है तो चलिए हम अब इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं तो फ्रेंज आपने देख लिया उपवाज के लिए साबुदाना खिचरी बनाना कितना आसान है खाने में तो यह टेश्टी होता ही है आप जब प्रत रखना हो उससे दो घंटा पहले साबुदाना को भीगा देजिए पानी से निकालके आप फटा फट इस खिचरी को तयार कर सकते हैं तो फ्रेंज अगर आज की मेरी यह साबुदाना की खिचरी आपको अच्छी लगे तो मेरे सेनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, सेयर कीजिए, कमेंट करना मत भूलिए हाद जात रहें, आप अपना कमेंट किखते हैं, तो हमेरे सी बनाने में मज़ा आता है